सपनों का वो आंगन कहाँ, दर्पण बता बचपन कहाँ। सो हाय एवरीवन, तो आज हम बनाने वाले हैं अपने बचपन की सबसे फेवरेट चॉकलेट जो आजकल बाज़ार में कहीं मिलती ही नहीं है। तो आज हम करने वाले हैं अपने बचपन की खट्टी मीठी यादों को ताज़ा और बनाते हैं गुड़गट्टा। तो इसको बनाने के लिए आज मैं एक Secret चीज़ आपके साथ शेयर करूंगी, तो रेसिपी कंप्लीट देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। तो सबसे पहले कोई भी आप कोई थाली ले लें या इस तरह का कोई भी मोल्ड ले लें और उसको सबसे पहले आपको ग्रीस करके रख लेना है अच्छे से, क्योंकि ये प्रोसेस पहले से ही करके रखना है। तो इस तरह से थोड़ा घी ले लें और अच्छे से थाली या जिसमें भी आपको इसमें वो जमाना है बाद में, तो उसको अच्छे से ग्रीस कर लेना है। और इस तरह से अब मैंने लिया है ये गुड़, और ये देखिए गुड़ भी अच्छा लेना है आपको, अच्छी क्वालिटी वाला गुड़ लेना है। अभी तो अच्छा गुड़ आया हुआ है मार्केट में। और अब मैं आपको ग्राम में भी बताती हूँ कि ग्राम में कितना है। तो ये देखिए 200 ग्राम मैंने गुड़ लिया है और अब मैं गुड़ को अच्छे से इसको छोटा-छोटा मैं कर लूँगी, यानी कि छोटा-छोटा इसको तोड़ लेना ताकि इसको पिघलने में यानी कि मेल्ट होने में आसानी हो। और अब मैंने ली है कढ़ाई, और जो Secret चीज़ जाएगी वो है चीनी, क्योंकि चीनी जब हम इसमें डालेंगे गुड़ में, गुड़ गट्टा खाते समय बिल्कुल भी दांतों में नहीं चिपकेगा। और अब मैंने लिया है इसमें एक चम्मच पानी और एक ही चम्मच जाएगा अब इसमें घी। ये देखिए देसी घी एक चम्मच मैंने ऐड कर दिया है। और अच्छे से अब हमें इसको धीमी आंच पे ही चलाते हुए सारी चीज़ों को अच्छे से मेल्ट कर लेना है। ये देखिए चीनी भी अच्छे से घुल जानी चाहिए, पानी चीनी तीनों चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जानी चाहिए। ये देखिए बढ़िया से चीनी घुल चुकी है। मैं इसमें डाल दूंगी गुड़ और लगातार एकदम धीमी आंच पे लगातार चलाते हुए हमें गुड़ को अच्छे से पिघला लेना है, मेल्ट कर लेना है अच्छे से। तो इस तरह से हमें इसको चलाते हुए लगातार मेल्ट कर लेना है। और आजकल तो जैसे कि मार्केट से गुड़गट्टा गायब ही हो गया है, क्योंकि आजकल के बच्चों को तो पता ही नहीं है कि गुड़गट्टा आखिर होता क्या है। और एक हमारे दिन थे स्कूलों के कि जैसे ही रिसेस होती फटाफट जाके गुड़गट्टे की लाइन में लगते थे, गुड़गट्टा लेते थे, यानी कि हम इंग्लिश चॉकलेट बोलते थे इसको। हमारे नाइन्टीज़ के टाइम पे जब वहाँ पे हम गुड़गट्टा खाते थे, खट्टी मीठी इमली होती थी, छोटे छोटे लाल जो बेर होते हैं ना जिस पे हम काला नमक लगा के खाते थे। तो भाई फिर से पुराने दिनों को याद करते हुए बनाते हैं गुड़गट्टा। तो किस किस ने ये खाया है बचपन में, किस किस को देख के बचपन की याद आई, स्कूलों की याद आई, फ्रेंड्स के साथ मिल के रिसेस में बैठ के खाना इसको कितना अच्छा लगता था। और इस टाइम आपको पता ही है कि इस टाइम की जो चॉकलेट मिलती थी उस चॉकलेट से भी ज़्यादा टेस्टी हमारा ये गुड़गट्टा होता था, है ना। तो ये देखिए बढ़िया से बात बातों में अच्छे से मेल्ट हो गया है गुड़। ये देखिए अब इसको चेक कर लेंगे एक बार। तो मैंने कटोरी में पानी लिया है, थोड़ा सा इस तरह से मैं ये डाल दूंगी इसमें और थोड़ा रख देंगे।
कोई दस सेकंड के करीब इसको साइड में रख लेंगे और उसके बाद इसको चेक करेंगे। ये देखिए, तो अब मैं इसको दिखाती हूँ। ये देखिए थोड़ा खिंच रहा है अभी ये, तो मतलब अभी हमारा गुड़ तैयार नहीं हुआ है। ये देखिए अभी हमें और उसको थोड़ा पकाना है। तो लगातार चलाते हुए अभी हमें और इसको तीन चार मिनट के लिए इसी तरह से चलाते रहना है। तो बराबर चलाते रहना है धीमी आंच पे आपको। और अब इस देखिए रंग भी इसका थोड़ा डार्क हो गया है और अब मैं दोबारा से इसको चेक कर लेती हूँ। तो ये देखिए आपको पता ही चल रहा होगा इसकी आवाज़ से भी। और ये देखिए बिल्कुल जब हम इस तरह से कटोरी के साइड में इसको जैसे कितनी अच्छे से ये इसकी आवाज़ आ रही है तो अच्छे से ये तैयार हो चुका है। और इसको तोड़ के भी आप चेक कर ले तो एकदम अच्छे से जब ये टूट जाए तो समझो ये बन चुका है। और अब मैं इसमें डाल दूँगी आधा टीस्पून, ये मैंने वन फोर्थ टीस्पून के लिए यानी कि एक चौथाई चम्मच मैंने दो बार यूज की है। तो ये आधा चम्मच मैंने खाने वाला सोडा यानी कि Backing soda इसमें ऐड कर दिया है। और इसको हल्के हाथ से हमें अब चलाना है, इसको बिल्कुल तेज हाथ नहीं करना है, हल्का हाथ करना है और आंच को कर देना है बंद। और ये देखिए बस इसको एकदम आप देख ही रहेंगे इसका कलर भी चेंज हो गया और कितना ये फूल गया है। तो बस अब इसी स्टेज पे हमें इसको जो ग्रीस करके रखा था हमने बर्तन, उसमें इसको अच्छे से डाल लेना। बहुत ही गर्म होता है तो बहुत ही सावधानी से आपको बर्तन में इसको सेट करना है। तो ये देखिए अच्छे से मैंने सारा सेट कर दिया है। और जल्दी जल्दी से अब इसमें ऊपर से जो भी आपको डेकोरेट करना हो, मूंगफली आपको डालनी हो, ड्राई फ्रूट डालने हो, वो कर सकते हैं। तो मैंने लिया यहाँ पे थोड़ी सौंफ, थोड़े से तिल और थोड़े से मैंने जो गोला आता है सूखा उसके छोटे छोटे स्लाइस मैंने करके डाल दिए हैं। तो आप देख ही रहे होंगे बचपन में सेम यही ऊपर की डेकोरेशन हमें मिलती थी गुड़गट्टे की। तो बस अब इसको छोड़ देना है हमें दो घंटे के लिए। दो घंटे तक बिल्कुल नहीं छेड़ना है और इसको मोल्ड में डालने के बाद टैप बिल्कुल नहीं करना है, हिलाना बिल्कुल भी नहीं है, नहीं तो इसकी एयर जो है वो निकल जाएगी। जो Backing soda डालने के बाद जो इसमें फुलावट आई है ना वो कम हो जाएगी। तो इसको हमें दो घंटे ऐसे ही छोड़ देना है। तो ये देखिए दो घंटे के बाद अब ये मोल्ड से निकाल लेते हैं। तो थोड़ा-थोड़ा आप ये इस तरह छुड़ा लें इसकी साइड को, या फिर नाइफ़ ले लें, नाइफ़ से थोड़ा-थोड़ा अंदर से इसको छुड़ा लें और उसके बाद इसको निकालें। तो ये देखिए अच्छे से निकल गया है। और ये देखिए अब मैं इसको तोड़ के दिखाती हूँ आपको। ये देखिए तो बहुत ही अच्छा जालीदार हमारा गुड़गट्टा बनकर तैयार है। तो आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करेंगे और बताएंगे आप कि आपका गुड़गट्टा कैसा बना। ये देखिए कितना अच्छा हमारा गुड़गट्टा बनके तैयार हुआ है ये। तो रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। और किस किस को आज ये देख के अपने बचपन के, अपने पुराने दिन, अपने बचपन के फ्रेंड याद आए, किन किन के साथ आप बैठ के ये गुड़गट्टा शेयर करते थे, खाते थे, तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।